फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं Kamal Nandlal का राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल के साथ साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय, राशि अनुसार ही आपका लकी नंबर और लकी कलर भी पंचांग बताएंगे, दिशाशूल की जानकारी देंगे, साथ साथ आपको ये भी बताएंगे सभी राशि वाले क्या करें और क्या ना करें। और प्रोग्राम के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके लाइफ की किसी खास प्रॉब्लम को बस चुटकियों में दूर कर देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं Kamal Nandlal के राशिफल की पंचांग के साथ में। तो दिन है मंगलवार का, तारीख है 3 सितंबर 2024, भाद्रपद अमावस्या पर चंद्रमा सिंह राशि और पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र में रहेंगे। खास बात क्या है, 2 दिन तक लगातार अमावस्या रही है, अमावस्या में वृद्धि हो रही है और चंद्रमा सिंह राशि और पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र में रहेंगे। दिन का लकी नंबर रहेगा 2, लकी कलर रहेगा व्हाइट, लकी डायरेक्शन जो रहेगी वो रहेगी नॉर्थ वेस्ट, राहु काल रहेगा शाम को 3:30 बजे से लेकर शाम पाँच बजकर पाँच मिनट तक दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा। सुबह ग्यारह बजकर उनचालीस मिनट से लेकर शाम को तीन बजकर सत्रह मिनट तक। विशेष क्या है, भौमावस्या है। शास्त्र कहता है भौमावस्या निशामग्रे चंद्रशति विषाम गते विलख्य प्रपठेत स्तोत्रम भवेत संपदाम पदम। खास दिन माना जाता है ये और इसी दिन मंगलेश्वर पूजा की जाएगी, मंगलनाथ पूजा, देवाधिदेव महादेव का मंगल स्वरूप। और आपको ये भी बता दूं कि जो हमारा स्पेशल उपाय है वो भी भौमावस्या और भगवान शंकर के मंगल स्वरूप से, मंगल धीशाय स्वरूप से जुड़ा हुआ है, उसकी पूरी जानकारी देंगे। आपको ये भी बता दूं कि जो दिशाशूल है वो उत्तर दिशा में रहेगा, इसलिए उत्तर दिशा के ट्रैवल करने से बचें। अगर ट्रैवल करना थोड़ा ज़रूरी हो तो थोड़ा सा शहद खाकर यात्रा करें। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं Kamal Nandlal के राशिफल की। पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, कामकाज पूरे होंगे, दफ्तर में कामकाज की तारीफ होगी, छात्रों का मन पढ़ाई इसमें लगेगा, ज़रूरतमंदों की मदद करेंगे, कोई भी बात मन में ना रखें। उपाय ये करें कि मसूर के दाने पानी में बहा दें, शुभ अंक 2 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफ़ेद। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे, सकारात्मक रहेंगे, कोई खुशखबरी मिलेगी, कारोबारी सफलता मिलेगी, आय में नए स्रोत बनेंगे, घर में सुख शांति रहेगी, जीवन साथी पूरा सहयोग देगा। उपाय ये करेंगे तांबे के बर्तन का उपयोग करें, शुभ अंक 8 रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनी की बात करेंगे, सेहत ठीक बनी रहेगी, समय पक्ष का है, व्यापार में वृद्धि के मौके मिलेंगे, साझेदारी में लाभ होगा, आर्थिक क्षेत्र मजबूत बनेगा, प्रेम जीवन अच्छा रहेगा। उपाय ये करें कि लाल पेन से धन लिखकर जेब में रखें, शुभ अंक 7 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे, सतर्क रहें, दुर्घटना के योग हैं, व्यक्तित्व में निखार आएगा, प्रयास सफल रहेंगे, दफ्तर में तारीफ मिलेगी, आर्थिक क्षेत्र ठीक रहेगा, पिता सहयोग देंगे। उपाय ये करें कि धार्मिक चित्र पर शुद्ध घी धार्मिक चित्र के निमित्त शुद्ध घी से दीपक करें। शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। कार्यक्षेत्र में चुनौतियां आएंगी, फैसले लेने में उलझने रहेंगी, नई योजनाओं पर काम करेंगे, मेहनत का फल मिलेगा, दाम्पत्य जीवन में मधुरता आएगी। उपाय ये करें कि सिक्के पर लाल चंदन लगाकर पर्स में रखें। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। छठी राशि कन्या यानी वर्गों की बात करेंगे। सेहत नरम रहेगी, खान पान पर ध्यान दें, आमदनी में वृद्धि के योग हैं, छात्रों का करियर सुधरेगा, परिजन सहयोग देंगे, भविष्य के लिए योजना बनाएंगे। उपाय यह करें कि कीमती जेवरात लाल कपड़े में बांध कर रखें। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की बात करेंगे। लेन देन में सतर्क रहें, कीमती चीज़ें संभाल कर रखें, भविष्य की उधेड़ बुन में लगे रहेंगे, रिश्तों को संजोने का प्रयास करेंगे, माता से मनमुटाव के योग हैं। उपाय ये करें कि किसी भिखारी को मसूर दान करें। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। धन लाभ के योग हैं, तरक्की के मौके मिलेंगे, परिजन पूरा सहयोग देंगे, जीवन साथी के सहयोग से बड़ी सफलता मिलेगी, प्रेम जीवन सफल रहेगा। उपाय ये करें कि इच्छा अनुसार मीठे चावल खाएं। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। नवी राशि धनु यानी सेजिटेरियस की बात करेंगे। ऊर्जा से भरे रहेंगे, काम काज समय से पहले पूरे होंगे, परिवार में प्रेम बढ़ेगा, संतान से कोई खुशखबरी मिलेगी, प्रेमीगण साथ साथ घूमने फिरने जाएंगे। उपाय यह करें कि सिंदूर से क्रीम लिखकर पूजा घर में चढ़ाएं। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। सेहत ठीक बनी रहेगी, सफलता के लिए कड़ी मेहनत करेंगे, प्रयास सफल रहेंगे, बाधाएं दूर होंगी, दाम्पत्य में प्रेम बढ़ेगा, प्रेमियों की शाम रसिक रहेगी। उपाय ये करें कि बेसन से बनी मिठाई खाएं। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। मन में उलझन रहेगी, तरक्की के मौके मिलेंगे, कारोबारी लाभ होगा, आर्थिक पक्ष सुधरेगा, रुका हुआ धन मिलेगा, जीवन शैली में सुधार आएगा। उपाय ये करें कि किसी गरीब को गेहूं दान करें। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। मन में बेचैनी रहेगी, दफ्तर का माहौल सुधरेगा, दफ्तर में सभी काम पूरे होंगे, शिक्षकों को आय में वृद्धि के योग हैं, जीवन साथी से बहसबाजी से बचें। उपाय ये करें कि दूध में शहद मिलाकर पिएं। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। तो दोस्तों समय है ये जानने का कि सभी राशि वाले क्या करें और क्या ना करें। सबसे पहले बात करेंगे सफलता पाने के लिए क्या करें। देखिए खास दिन है, भौमावस्या है, मंगलवार की अमावस्या बड़ी विशेष मानी जाती है। इस बार दो अमावस्या रही हैं, सोमवती और भौमावस्या। तो ऐसे में खास दिन माना जाता है देवाधिदेव महादेव के मंगल स्वरूप के पूजन का, मंगलधीशाय मंगलेश्वराय। तो क्या करें, शिवलिंग का पूजन करें, शिवलिंग पर शहद, लाल चंदन, बिल्व पत्र चढ़ाएं, पितृ के निमित्त दान करें, गाय को गुड़ खिलाएं, तांबा शहद मिष्ठान खरीदना शुभ रहेगा, नारंगी कपड़े पहनना शुभ रहेगा, पलाश का पेड़ लगाना शुभ रहेगा, वायव्य दिशा की यात्रा शुभ रहेगी। जान लेते हैं असफलता से बचने के लिए क्या ना करें। अत्यधिक आराम ना करें, चुस्त फुर्त रहें, बुजुर्गों की अनदेखी ना करें, पितृगण की अनदेखी ना करें, हरे कपड़े ना पहने, मांस मदिरा का सेवन ना करें, पान न खाएं, उत्तर दिशा की यात्रा ना करें। तो दोस्तों अब समय है आज के स्पेशल उपाय का। वो स्पेशल उपाय जो अमंगल का नाश करेगा, अमंगल का नाश, जी हाँ, क्योंकि ये मंगलनाथ का उपाय है, मंगल करने वाले। तो अमंगल के नाश के लिए शिवलिंग का पूजन करें। और एक बात को ध्यान से सुनिएगा, इस दिन पान का पत्ता चढ़ाना बड़ा विशिष्ट माना गया है, लेकिन पान खाना वर्जित है। तो क्या करें आप, पान के पत्ते पर लाल चंदन से मंगलाय लिखें, मंगलाय, और पान का पत्ता ना मिले तो बरगद का पत्ता ले लीजिए। बरगद के पत्ते पे या पान के पत्ते पे लाल चंदन से मंगलाय लिखकर शिवलिंग पर चढ़ा दीजिए। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप कीजिए। मंत्र है ओम मंगलधीशाय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, अमंगल का निश्चित नाश होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।